हेलो स्टूडेंट्स, तो शुरू करते हैं आज का एक नया video related to maths tips. तो अभी कोविड में दो साल ऑनलाइन हो गए, तो बहुत सारे बच्चों के maths के जो बेसिक्स है वो थोड़े से वीक है, तो उस बेसिक्स को हम आज ब्रशअप करेंगे। तो मैं मेरा स्क्रीन शेयर करता हूँ। लोड हो रहा है स्क्रीन? एक मैं ब्लैंक पेज लेता हूँ। ओके, तो आज हम सीखेंगे थोड़े से सब्ट्रैक्शंस के बेसिक के बारे में। Subtraction, सो बहुत सारे बच्चे हैं, फॉर एग्जांपल मैंने सिंपल subtraction दे दिया तो ये सबको आता है nine minus three six. But for example मैंने यहाँ पे पूछा कि थ्री माइनस नाइन, सो इसका आंसर क्या होता है? सो बहुत सारे बच्चे वो गलत आंसर दे देते हैं कि कुछ बताते हैं सिक्स, कुछ बताते हैं माइनस सिक्स और कुछ बताते हैं ट्वेल्व या माइनस ट्वेल्व। तो आप बताओ इसमें से करेक्ट आंसर कौन सा है? तो थ्री माइनस नाइन इसका करेक्ट आंसर है six, minus six, not six. Okay, तो इसे कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं? तो आपको जो प्लस या माइनस के रूल्स याद नहीं रहते तो आप जैसे एक नंबर लाइन ड्रॉ कर सकते हो। फॉर एग्जांपल ये मेरी नंबर लाइन है, यहाँ पे जीरो है और यहाँ पे मेरा आ गया one two and three and यहाँ पे आ गया one two three four five six minus six. Okay, तो कैसे करेंगे? पहला नंबर है थ्री, तो यहाँ पे पोजीशन बनाएंगे और माइनस नाइन मतलब नाइन पोजीशन हम पीछे जाएंगे। तो एक दो तीन चार पाँच छ सात आठ और नौ पोजीशन हम पीछे गए तो नंबर आ गया माइनस सिक्स। तो ये रहा हमारा करेक्ट आंसर। समझ रहा है सबको? नहीं समझा तो आप कमेंट कर सकते हैं या अनम्यूट करके पूछ सकते हैं। एक दूसरा एग्जांपल लेते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मुझे subtraction करना है ट्वेंटी सिक्स माइनस थर्टी नाइन। अब इसका आंसर क्या आएगा? आपको ऑप्शन चाहिए तो ठीक है, थर्टीन माइनस थर्टीन, दूसरा फोर्टी फाइव, फिफ्टी फाइव। सो आप बता सकते हैं। सो इसका करेक्ट आंसर है माइनस थर्टीन। होप आपको समझ में आया होगा, नहीं आया तो आप नंबर लाइंस ड्रॉ करके ऐसे कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये रही मेरी नंबर लाइन, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पर मेरा प्लस ट्वेंटी सिक्स और यहाँ पे आएगा माइनस। तो यहाँ पे हम ट्वेंटी सिक्स को पॉइंट करेंगे और माइनस थर्टी नाइन है तो थर्टी नाइन पोजीशन पीछे जाएँगे, ट्वेंटी सिक्स पोजीशन पीछे आएगा तो जीरो आएगा और, और थर्टीन तो माइनस थर्टीन आएगा। आशा है आपको समझ में आया होगा, नहीं तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं। अभी और एक pattern, for example minus two minus three, इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन है five minus five one minus one. So बहुत सारे बच्चे बताते हैं वन या माइनस वन, या कुछ बताते हैं कि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और टू प्लस थ्री फाइव, तो करेक्ट आंसर है प्लस फाइव, बट नहीं, इसका आंसर है माइनस फाइव। ये कैसे, कोई बता सकता है क्या? फिर से नंबर लाइन ले सकते हैं हम। यहाँ पे मेरा जीरो, यहाँ पे <clears throat> प्लस वन टू, यहाँ पे माइनस में माइनस वन माइनस टू, ये थोड़ा बढ़ाते हैं, minus three minus four minus five. Okay, तो यहाँ पे पहले है माइनस टू, तो हमारा पोजीशन यहाँ पे होगा माइनस टू पे। दूसरा कलर लेता हूँ पेन का तो समझ में आएगा। ये यहाँ पे हम पोजीशन है और माइनस थ्री, थ्री पोजीशन पीछे जाना है, सो वन टू एंड थ्री, तो ये हो गया माइनस फाइव। समझ में आ गया? और एक एग्जांपल देखते हैं तो आपका ये पूरा क्लियर हो जाएगा। फॉर एग्जांपल मुझे सब्ट्रैक्ट करना है माइनस नाइन माइनस, छोटा नंबर लेता हूँ सिक्स।
तो माइनस नाइन माइनस सिक्स क्या होगा? Option fifteen, minus fifteen, three, minus three. So बहुत सारे बोलेंगे बच्चे की थ्री ए या माइनस थ्री है, बट इसका आंसर है माइनस फिफ्टीन। कैसे? तो फिर से नंबर लाइन ड्रॉ कर सकते हैं और नंबर लाइन पे पहले लेंगे नाइन, माइनस नाइन और पीछे जाएँगे छह पोजीशन। सो माइनस नाइन के पीछे minus ten, minus eleven, minus twelve, minus thirteen, minus fourteen and minus fifteen. So hope आपको subtraction समझ में आया होगा। सो ये बेसिक्स है। Then multiplication first seven into three, तो सबको आता होगा सेवन का टेबल ट्वेंटी वन। सो इस क्वेश्चन का आंसर सब करेक्ट देते हैं, बट मैंने पूछा माइनस सेवन इंटू थ्री, तो बच्चे गड़बड़ा जाते हैं, माइनस ट्वेंटी वन होगा या प्लस ट्वेंटी वन होगा। तो यहाँ पे एक ही माइनस है तो minus twenty one. Then seven into minus three, अब बच्चे बोलेंगे प्लस ट्वेंटी वन, बट नहीं, यहाँ पे थ्री को माइनस है तो इसलिए इसका भी minus twenty one. Then minus seven into minus three, तो यहाँ पे माइनस माइनस हो जाएगा कैंसिल, प्लस बन जाएगा और ये हो जाएगा प्लस ट्वेंटी वन। तो ये हो गए multiplication के चार पैटर्न्स। ओके, सेम division के, फॉर एग्जांपल यहाँ पे हो गया सिक्स डिवाइडेड बाय टू, तो इसका आंसर आएगा थ्री, टू थ्री ज़ा सिक्स, राइट। अभी minus six divided by two, तो इसका होगा टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, माइनस यही पे है तो इसका क्या होगा answer minus three. Next minus six divided by minus two, तो इसका होगा टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, ये हो गया three divided by minus one, तो ये माइनस भी ऊपर आता है तो ये होता है माइनस थ्री। <clears throat> कैसे होता है? फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे माइनस है तो यहाँ पे हम पूरे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये minus one into minus one, ये माइनस साइन चला जाएगा बट ये ऊपर आ जाएगा, three into minus one minus three.
Next minus six minus two, तो इसका माइनस माइनस कैंसिल हो सकता है और टू वन ज़ा थ्री, टू वन ज़ा टू एंड टू थ्री ज़ा सिक्स, तो इसका आंसर है थ्री। तो मुझे आशा है subtraction, multiplication और डिवीजन के बेसिक्स आपके क्लियर हो गए। तो और एक है Quadratic Equation, सो इसमें बहुत सारे बच्चे गलती कर बैठते हैं, तो देखेंगे इसका भी एक अलग pattern. Quadratic Equation for example यहाँ पे है x square plus five x plus six is equal to zero. तो इसको हमको सॉल्व करना होता है। तो यहाँ पे बीच का जो टर्म है वो एडिशन आनी चाहिए और जो लास्ट का कांस्टेंट है वो multiplication आना चाहिए। ऐसे दो नंबर हमको ढूँढने हैं। सो थ्री टू जा सिक्स, तो ये हमको इजी मिल जाता है। Three x plus two x plus six is equal to zero, और इसको हम सॉल्व करके x की वैल्यू निकाल सकते हैं। X कॉमन आएगा, x प्लस थ्री और दूसरे ब्रैकेट में two x plus three is equal to zero. तो इसका आंसर आएगा x plus three plus x into x plus two is equal to zero. Okay, ये तो हो गया करेक्ट, क्योंकि इसमें सारे जो ऑपरेटर्स है वो प्लस है। प्रॉब्लम कहाँ आता है? फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने एक क्वेश्चन बता दिया, x square minus five x plus six, तो यहाँ बच्चे गड़बड़ा जाते हैं। यहाँ पे multiplication चाहिए सिक्स और एडिशन हमको चाहिए माइनस फाइव, तो क्या होंगे फैक्टर्स? तो कुछ बच्चे बोलते हैं थ्री टू सा और दोनों को माइनस साइन देंगे। ओके, तो डाल के देखते हैं, x square minus three x minus two x plus six is equal to zero. Pair करेंगे, एक्स कॉमन निकालेंगे, x minus three minus two x minus three. अब बच्चे बोलेंगे कि यहाँ पे सिक्स है प्लस सिक्स, तो इसका माइनस प्लस थ्री आना चाहिए, माइनस क्यों आया? क्योंकि हमने माइनस टू कॉमन निकाला है, इसलिए एक्स बन गया प्लस और सिक्स बन गया माइनस। ओके, देन इसका आंसर आ गया x minus three and x minus two is equal to zero. Okay, अभी थर्ड टाइप का एक होता है x square plus five x minus six is equal to zero. तो यहाँ पे हमें फैक्टर्स क्या निकालना है, multiplication आना चाहिए सिक्स और एडिशन आना चाहिए फाइव, राइट। तो कौन से दो नंबर है, थ्री टू जा, बट multiplication तो फाइव नहीं आ रहा। देन सिक्स वन जा, हम्म, ये करेक्ट हो सकता है, सिक्स को प्लस और इसको minus, six minus one five and six into one minus six. Okay, तो बहुत से बच्चे यहाँ पे मिस्टेक करते हैं, थ्री टू जा करते हैं, बट यहाँ पे उसका multiplication माइनस सिक्स नहीं आता, इसलिए सिक्स वन जा लिया है हमने। Plus six x minus one x minus six is equal to zero. भी पेयर करेंगे और कॉमन निकालेंगे, एक्स प्लस सिक्स, यहाँ पे भी माइनस कॉमन निकाला है तो सिक्स भी प्लस हो जाएगा और एक्स भी प्लस हो जाएगा, minus one x plus six is equal to zero. So bracket में आएगा x plus six and x minus one is equal to zero. तो बच्चों ये हो गए maths के बेसिक्स, आशा है आपको समझ में आए होंगे। तो maths के ऑफलाइन क्लासेस यहाँ पे मगरपट्टा सिटी में हम लेते हैं, या आपको पॉसिबल नहीं तो आप ऑनलाइन जूम लिंक के द्वारा भी ज्वाइन हो सकते हैं। तो आपके कुछ भी डाउट हो तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं या हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होके वहाँ पे पूछ सकते हैं। So thank you for joining this lecture. मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय।